अफ्रीका के कई सितारे इसे गर्व से देखते हैं। वहीं अफ्रीका में आज भी कुछ लोग टाटू को ठगों या फिर देव या प्यार करने वालों से जोड कर देखते हैं। कुछ अफ्रीकी युवा इस सोच को बदल रहे हैं। उनके बीच टाटू कल्चर तेजी से पहल रहा है। युगांडा के आफ्रूबीट सिंगर बीनी गुंटर तो टाटू के दीवाने हैं। इसके बावजूद युगांडा में टाटू को बुरी नजर से देखा जाता है। सांतो युगांडा के स्टार टाटू आर्टिस्ट हैं। सांतो इस नजरिये को बदलना चाहते हैं। 26 साल के सांतो और उनकी टीम ने युगांडा के कुछ नामी सितारों के टाटू किये हैं। इन में आफ्रो बीट्स आर्टिस्ट जोजे सामेलियॉन, अदाकारा शीबा और किक बॉक्सिंग चैंपियन गुलोला भी शामिल हैं। जरूरी नहीं कि छबी बुरी हो। लेकिन हाँ, वे इसे कला के रूप में नहीं समझते हैं। अफरीका में कला का ये रूप हमारे पास पहले भी था पारंपरी क्रूप में, जो दिखाता था कि आप कि इस परिवार और इलाके से हैं। बस लोगों को टैटू के बारे में थोड़ा समझना होगा। टैटू आटिस्ट बनने के लिए सांतों ने स्कूल की पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी। तब उनकी उम्र 18 साल थी। आज वो राजधानी कंपाला के टाटू स्टूडियो के एले इंक के मालिकों में से एक हैं। पूर्वा ग्रहों के बावजूद हम जो करना चाहते थे वो कर रहे हैं और बहुत से लोगों कोई बात पसंद है। सिर्फ टैटू बनवाने से कोई बुरा इंसान नहीं बन जाता, वो तो सिर्फ खुद को व्यक्त कर रहे हैं। ये तो इजहार का एक तरीका है। बहुत से टैटू प्रेमी दक्यानूसी सोच का सामना करते हैं। बिजनस्मैन मिल्टन मुंबेरे दफतर में हमेशा अपना टैटू ढख कर रखते हैं। टैटू से सेहत को भी नुकसान पहुंचता है। डॉक्टर रोनाल कार्सी के मताबिट लोगों को स्वास्ते संभंधी जोखिम की जानकारी है। अगर वे हर किसी पर एक ही सोई इस्तिमाल करते हों और उसे इस्तिमाल के बाद वीशानू मुक्त नहीं किया जाता है तो HIV, Hepatitis B, Hepatitis C जैसे इनफेक्शन का खतरा पैदा हो जाता है। जोखिम और खराब इमेज के बावजूर बहुत से योगांडाई युवा टाटू बनवा रहे हैं। धार्मिक चित्र और प्रार्थनाए पसंदीदा टाटू डिजाइन हैं। लेकिन स्टाइल कुछ भी हो, आलोचना जरूर होगी। और ये सब पहचान के लिए हो रहा है। टाटू बनवाने की हिम्मत और फिर उसके साथ जीने के लिए साहस। टाटू गुदवाने वालों के पास ये दोनों चीजें होनी चाहिएं।